नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Rathore और आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इटली में हुए एक इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरी के बारे में। इटली में एक शहर है Pompeii, वहां पर एक रीसेंट डिस्कवरी हुई है STREET FOOD SHOP की। बेसिकली एक छोटा सा रेस्टोरेंट है, रेस्टोरेंट कहना इसको मे बी थोड़ा गलत होगा, आप कह सकते हैं कि एक दुकान है जहां पर खाना मिलता था। और इसकी डिस्कवरी की रेलेवेंस क्या है मैं आपको बताऊंगा, Pompeii शहर की हिस्ट्री क्या है और क्यों ये दुनिया की मोस्ट विजिटेड आर्कियोलॉजिकल साइट है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें। और अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर कनेक्ट करना चाहते हैं तो ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर Mahipal Rathore हैंडल पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और इसी नाम से आपको मेरा टेलीग्राम चैनल भी मिलेगा जहां आप सभी लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। StudyIQ अपने UPSC Civil Services Smart Course पर एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट ऑफर कर रहा है। आपको इस ईयर एंड सेल का फायदा उठाने के लिए कोड यूज करना है ईयर एंड 10, और ये कोर्स आप हमारी ऐप या फिर डेस्कटॉप पर भी अवेल कर सकते हैं। इटली के Pompeii शहर में हुई इस आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरी को हर न्यूज़ वेबसाइट अलग-अलग नाम से संबोधित कर रही है। कोई इसे स्नैक स्टॉल कह रहा है, कोई इसे फास्ट फूड रेस्टोरेंट कह रहा है, कोई इसे, अ, केवल एक काउंटर कह रहा है, कोई इसे स्ट्रीट वेंडर कह रहा है। लेकिन एक्चुअली में ये क्या है आप खुद तय कर लीजिएगा, फोटो में आपको दिखा दूंगा। पहले हम जानेंगे इस आर्कियोलॉजिकल साइट की लोकेशन। तो यूरोप का देश है इटली, आई एम श्योर आप सभी इटली से वाकिफ होंगे। तो इटली का जो दक्षिणी इलाका है इसमें स्थित है नेपल्स शहर, जिसे नेपोली भी कहा जाता है, और यहाँ का एक बहुत फेमस फुटबॉल क्लब है नेपोली नाम से, I am sure football fans जानते होंगे। और इसी नेपोली के पास में स्थित है Pompeii. तो यहाँ पर है टायरेनियन सी, आपको इसका नाम याद रखना है, ये है टायरेनियन सी, और इसी के तट पर यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये है नेपल्स शहर। अब इसी नेपल्स शहर से कुछ दूरी पर स्थित है Pompeii. अगर आप वैसे देखें तो आज के ज़माने में एक अर्बन एग्लोमरेशन होता है, तो Pompeii अब एक तरह से नेपल्स का ही पार्ट बन चुका है, लेकिन टेक्निकली अलग शहर है। और इस पूरे अर्बन एरिया के बीचों बीच आप देखेंगे एक वॉल्केनो स्थित है। ये सबसे मेजर लैंडमार्क है इस पूरे एरिया का, ये है माउंट वेसुवियस। तो माउंट वेसुवियस के चारों तरफ डेंस आबादी वाला क्षेत्र है, घनी आबादी का क्षेत्र है, और इसी घनी आबादी क्षेत्र में ये है पूरा नेपल्स शहर और यहाँ पर स्थित है Pompeii. तो Pompeii शहर जो है ये एक ऐतिहासिक शहर है, आज से 2000 साल पहले भी एग्जिस्ट करता था, आज भी एग्जिस्ट करता है। लेकिन जो अभी शहर आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये लगभग 100 साल पहले बसाया गया था, एटीन नाइंटीज़ में इसे बसाया गया था। 2000 साल पहले ये वाला शहर Pompeii शहर माउंट वेसुवियस के इरप्शन के कारण एक ही दिन में, कुछ ही घंटों में पूरी तरह से दब गया था, ऐश में दब गया था और यहाँ पर जितने भी लोग रहते थे उनमें से ज़्यादातर की मृत्यु हो गई थी। हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स के अनुसार उस वक्त Pompeii में लगभग तेरह हज़ार की आबादी थी, जिसमें से दो से तीन हज़ार लोग तुरंत मारे गए थे चंद मिनटों में। जैसे ही एक्सप्लोजन हुआ कुछ ही मिनटों में ये लोग वहाँ यहाँ पर मारे गए थे। तो माउंट वेसुवियस अभी भी एक एक्टिव वॉल्केनो है। 1944 या 45 में इसमें लास्ट इरप्शन हुआ था, तो इसमें ऐसा नहीं है कि ये पूरी तरह से डॉर्मेंट हो चुका है, अभी भी इसमें इरप्शंस होते रहते हैं और उसके बावजूद इतनी घनी आबादी यहाँ पर बसती है। ऑलमोस्ट 30 लाख लोग इसके थर्टी किलोमीटर्स के दायरे में बसते हैं। तो आज भी ये पूरी आबादी एट रिस्क है और लेकिन अब बस चुका है शहर तो उसको उजाड़ा तो जा नहीं सकता, लेकिन ये हमेशा पॉपुलेशन रिस्क पर रहती है। जो स्टूडेंट्स पीडीएफ डाउनलोड करते हैं उनकी सहूलियत के लिए मैंने ये मैप यहाँ पर भी ऐड कर दिया है। तो ये है नेपल्स शहर और नेपल्स के बिल्कुल पास में स्थित है Pompeii. तो अगर आपको एक अप्रॉक्सीमेट लोकेशन इसकी पूछी जाए तो दक्षिणी इटली आप कह सकते हैं। और ये है टायरेनियन सी, इसका नाम याद रखना टायरेनियन सी, ये वाला है आयोनियन सी, ये वाला है एड्रियाटिक सी। तो जो इटली के आसपास के समुद्र हैं वो आपको मालूम होने चाहिए, सब कुछ मेडिटेरेनियन नहीं होता है और इन सी को लेकर डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक बात और याद रखना, नेपल्स में जो क्लब है नेपोली, उसमें खेला करते थे महान फुटबॉल खिलाड़ी और हाल ही में दिवंगत हुए डिएगो मैराडोना। तो मैराडोना ने नेपल्स को बहुत सारी ट्रॉफीज जिताई थी नाइनटीन एटीज़ में। फुटबॉल फैंस को शायद ये फैक्ट मालूम होगा। Pompeii, जैसा कि मैंने आपको बताया, एक पुराना शहर है। रोमन एम्पायर के समय ये एक प्रॉस्परस शहर था। यहाँ पर अमीर लोग रहा करते थे। ये केवल जो अमीर लोग हैं उनके विलास थे, यहाँ पर बड़े-बड़े घर हुआ करते थे और एक शहर भी था। तो यहाँ पर लगभग थर्टीन थाउजेंड लोग रहते थे, जिनमें से ऑलमोस्ट दो या तीन हजार लोग तुरंत मारे गए थे जैसे ही ये वॉल्केनो इरप्ट हुआ। तो ये बात है फर्स्ट सेंचुरी एडी की, 79 एडी टू बी प्रिसाइज वो ईयर था, यानी ऑलमोस्ट 2000 साल पहले की बात है। बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ था। इनफैक्ट इतना बड़ा एक्सप्लोजन था कि साइंटिस्ट आज एस्टिमेट करते हैं कि इसमें जितनी एनर्जी रिलीज हुई थी that was approximately one lakh times the atomic bombs of Hiroshima and Nagasaki. यानी कि एटॉमिक बॉम्ब जो हिरोशिमा पर गिराया गया था उससे एक लाख गुना पावर इस इरप्शन में था जो 79 एडी में इरप्शन हुआ था। और इतनी ज़्यादा ऐश, लावा, प्यूमिस ये सब निकला उससे कि उससे पूरा शहर दब गया और तुरंत ही ये शहर दबा, तो जो जहां था वहीं पर वो दफन हो गया, ऐश के नीचे, लावा के नीचे। इस शहर को आज भी केवल दो तिहाई एक्सकेवेट किया गया है, वन थर्ड शहर तो आज भी अनकवर्ड है। और इस वन थर्ड में अब थोड़ी बहुत खुदाई शुरू हुई है पिछले दो तीन सालों में, और ये जो लेटेस्ट अभी डिस्कवरी हुई है ये इस वन थर्ड वाले एरिया में ही हुई है। तो लगभग 66 हेक्टेयर में ये आर्कियोलॉजिकल साइट फैली हुई है और ये दुनिया की मोस्ट विजिटेड आर्कियोलॉजिकल साइट है। उसके कुछ रीज़न है। सबसे पहला, यहाँ पर जो एक्सकेवेशन है वो सेवनटीन सेंचुरी में ही शुरू हो गई थी, यानी 300 साल से यहाँ पर एक्सकेवेशन चल रहा है। थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत एक्सकेवेशन कुछ सालों में चलता रहता है। तो एक तो ये अच्छी खासी डेवलप्ड साइट है, यहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, नेपल्स शहर के बिल्कुल नज़दीक है। नेपल्स एक बहुत बड़ा शहर है, आप फ्लाइट से, ट्रेन से, हर तरह से यहाँ पहुँच सकते हैं। और अब ये UNESCO World Heritage Site भी है, तो यहाँ पर पहुँचना बहुत आसान है। अब कहने को तो वैसे देखो मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा भी मैं जाना चाहता हूँ, लेकिन मैं जा नहीं सकता ना, पाकिस्तान में है, एक्सेस नहीं है, फ्लाइट्स नहीं है डायरेक्ट। तो इस तरह की बहुत सारी आर्कियोलॉजिकल साइट्स है जहाँ पर लोगों का पहुँचना बहुत मुश्किल है, लेकिन Pompeii के साथ ऐसा नहीं है। Pompeii किस्मत से आज भी एक इंपॉर्टेंट शहर है और नेपल्स एक बहुत बड़ा सिटी है इटली का, तो वहाँ पर पहुँचना काफ़ी आसान है और यहाँ पर ऑलरेडी कई सालों से एक्सकेवेशन चल रहा है। तो ये जो रुइंस हैं ये सोलहवीं शताब्दी में डिस्कवर हुए थे और 1750 के आसपास से ऑर्गेनाइज्ड एक्सकेवेशन शुरू हुए, लेकिन इसके पहले ही कई लोगों ने अपने स्तर पर ही वो देसी वाला हिसाब शुरू कर दिया था कि खुदाई करो, जो अच्छा मिल गया, पेंटिंग मिल गई, उसको निकाल के ले गए। तो ये सब काम तो सिक्सटीन हंड्रेड्स में ही वहाँ पर शुरू हो गए थे, यानी कि आज से लगभग 400 साल पहले। 1750 के आसपास जो वहाँ की लोकल गवर्नमेंट्स थी उन्होंने इसका संज्ञान लिया और सोचा कि इसमें हम ढंग से एक्सकेवेट करते हैं, इस साइट को डेवलप करते हैं। तो Pompeii की खास बात क्या है कि ये रोमन एम्पायर में जो उस समय लाइफ थी, ग्रेको रोमन लाइफ स्टाइल जो थी, उसको ये बहुत अच्छे से दर्शाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सालों साल डीके होता गया, लड़ाई से शहर तबाह हो गया, नहीं, अचानक से विस्फोट हुआ और जो जिस स्थिति में था, जो लाइफ चल रही थी, वो तुरंत फ्रीज हो गई। तो एक तरह से हमें वो एक फोटोग्राफ दे देता है उस समय की ग्रेको रोमन लाइफ का। और ये आज UNESCO World Heritage Site है। बाय the way याद रखना, इटली में दुनिया की सबसे ज़्यादा UNESCO World Heritage साइट्स हैं। तो कुछ इस तरह के रुइंस हैं Pompeii शहर के, पिलर्स आप यहाँ देख सकते हैं, बिल्डिंग्स हैं, इससे हमें काफ़ी कुछ पता चलता है, रोमन एम्पायर के बारे में बहुत सारी जानकारी मिलती है। अब 2020 में Pompeii से रिलेटेड बहुत सारी न्यूज़ आई है। अगर आप हिस्ट्री की न्यूज़ को पढ़ते हैं, ध्यान देते हैं, तो आपने शायद नोटिस किया होगा कि इस साल 3-4 इस तरह की न्यूज़ आ चुकी है। उसके पीछे रीज़न ये है कि अभी इटली की गवर्नमेंट ने पैसे डाले हैं, वहाँ पर एक फंड डाल, फंड डेवलप किया है और उस फंड की मदद से रिसेंटली काफ़ी एक्सकेवेशंस हो रहे हैं, ये 2018 ऑनवर्ड्स। ओके, तो अभी 2020 में भी कई डिस्कवरीज हुई हैं और ये सब उस एरिया में हुई हैं जो 1/3 एरिया सिटी का अभी तक एक्सकेवेट नहीं किया गया था। तो इस एरिया में अभी रिसेंटली आर्कियोलॉजिस्ट ने एक फूड स्टॉल डिस्कवर किया है और ये एक STREET FOOD स्टॉल था जिसको रोमन्स कहते थे थर्मोपोलियम। थर्मोपोलियम का मतलब क्या है? थर्मोस यानी कि हॉट। आज भी हम चाय के थर्मस में चाय रखकर उसका आनंद लेते हैं सर्दियों में, और पहले का मतलब होता है टू सेल। तो इन दोनों शब्दों से मिलकर ये बना है टर्म थर्मोपोलियम। तो ये पुराने ज़माने का एक रेस्टोरेंट था, लेकिन यहाँ पर अमीर लोग नहीं आया करते थे। थर्मोपोलियम का एक ही लक्ष्य होता था कि जो शहर के गरीब लोग हैं, जो अपने घर में डेली खाना बनाना अफोर्ड नहीं कर सकते, उनको सही दर पर, अच्छी दरों पर खाना उपलब्ध करवा दिया जाए। प्रोबेबली इसका यही यूज़ था, जो हिस्टोरियंस आर्कियोलॉजिस्ट बताते हैं वो यही इसका यूज़ है, क्योंकि इसी तरह की कुछ इसकी बनावट है। यहाँ से हमें पता चलता है कि इनमें, इन कंटेनर्स में खाना रहता होगा। और अब इसकी बनावट देखिए आज के समय से भी कितनी मिलती जुलती है। अगर आप किसी शादी ब्याह में जाएंगे तो आज भी काउंटर इसी तरह का लगता है। तो ये हमें बताता है कि उस समय भी इस तरह के स्ट्रक्चर्स थे।
और ये जो साइट है जहाँ पर अभी ये डिस्कवरी हुई है, ये अभी पब्लिक के लिए ओपन नहीं है क्योंकि रिसेंटली एक्सकेवेशन हुआ है, इसको तैयार किया जाएगा, टूरिस्ट के आने के लायक बनाया जाएगा, फिर इसको ओपन करेंगे। तो ये साइट 2000 साल पुरानी है और इसमें अभी हमें क्या मिला है, टेराकोटा जार्स, जिसके अंदर खाने के भी अवशेष मिले हैं। और इनमें ये जो सर्कुलर होल्स आपको दिख रहे हैं, इसके अंदर कुछ खाने के अवशेष हैं जिनके ऊपर स्टडी करी जा रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर बहुत अच्छी सुंदर पेंटिंग्स मिली हैं। तो इतनी वेल प्रिजर्व्ड पेंटिंग्स हैं, आप देखिए, आपको देख के लगेगा नहीं कि 2000 साल पुराना ये पेंटिंग है। और इससे क्या पता चलता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। मोस्टली इन पर जानवरों के चित्र बने हुए हैं, तो ये भित्ति चित्र यानी फ्रेस्को जानवरों को दर्शाते हैं, जैसे कि चिकन, डक्स। तो इसका क्या मतलब है कि भाई साहब यहाँ पर चिकन मिलता था, डक मिलती थी, सिंपल सा इसका मतलब यही है। तो ये एक तरह से एडवर्टाइजमेंट है, ये बोर्ड लगा हुआ है कि आपको यहाँ पर ऐसा चिकन या ऐसा डक खाने को मिल सकता है। और आप इसकी बारीकी देखिए पेंटिंग की कि कितना डिटेल्ड पेंट किया हुआ है, और ये लकीली पेंट सर्वाइव भी कर गया है। और ये जो बर्तन है, इन बर्तनों में पॉर्क, फिश, स्नेल और बीफ भी मिला है। और एक कंटेनर के अंदर डक बोन फ्रेगमेंट भी है, तो डक का तो फोटोग्राफी लगा हुआ है यहाँ पर, तो ऑब्वियसली डक तो मिलती ही होगी। तो इससे पता चलता है कि वैरायटी ऑफ एनिमल प्रोडक्ट्स थे जिनसे खाना बनाया जाता था। फिर एक कंटेनर में फैवा बीन्स भी मिली है। फैवा बीन का क्या काम होता था, ये वाइन को कलर करती थी, तो इसका ये उपयोग होता था और रोमन एम्पायर में वाइन का काफ़ी यूज हुआ करता था। तो ये फ्रेस्कोस बेसिकली एक एडवर्टाइजमेंट है, एक तरह से मेन्यू कार्ड है उस रेस्टोरेंट के। तो यहाँ पे आर्कियोलॉजिस्ट को उसके अलावा बर्तन मिले हैं, तो ब्रॉन्ज ड्रिंकिंग बोल है, सेरामिक के जार हैं, वाइन फ्लास्क है, एम्फोरा है। एम्फोरा कुछ नहीं, एक जग होता है, ठीक है, सिंपल पानी वगैरह रखने के लिए जग होते हैं। तो इस तरह की चीज़ें भी यहाँ पर मिली हैं। अब प्लांट और एनिमल स्पेशलिस्ट अभी भी यहाँ पर जो रिमेन्स मिले हैं उनको एनालाइज कर रहे हैं, और जो इनिशियल एनालिसिस हुआ है उससे यही पता चलता है कि ये इमेजेस जो हैं, ये फ्रेस्को हैं, ये क्या बताते हैं कि यहाँ पर क्या मिलता था। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग यहाँ पर पेंटिंग बनी हुई है, that is of an under sea nymph astride a horse, यानी कि एक निम्फ है जो एक अंडर सी, समुद्र के अंदर एक घोड़े पर सवार है। थोड़ा आपको जूम इन करके दिखाता हूँ यहाँ पर। ये पेंटिंग काफ़ी अलग सी है, ये कोई खाने वाने को नहीं दर्शा रही है, maybe this is an artistic painting. एक और इंटरेस्टिंग पेंटिंग है लीस्ट डॉग की, एक ऐसा कुत्ता जिसके गले में पट्टा डाला गया है, और साथ ही साथ इस जगह पर एक डॉग स्केलेटन भी मिला है। तो इस पेंटिंग के अलावा एक कुत्ते की हड्डियां भी मिली है, लेकिन जिसकी हड्डियां मिली है वो बहुत ही छोटा कुत्ता है, 20 to 25 centimetres, which is quite surprising कि इतना छोटा कुत्ता कैसे कोई रख रहा था, क्योंकि वहां पर जो ब्रीड्स हैं वो इतनी छोटी नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि रोमन्स सिलेक्टिव ब्रीडिंग किया करते थे। अब इस डिस्कवरी की सिग्निफिकेंस ये है कि थर्मोपोलियम वैसे तो इटली में दूसरी साइट पर भी देखने को मिले हैं, लेकिन इतनी अच्छी कंडीशन में और पूरा का पूरा थर्मोपोलियम एक साथ इंटैक्ट अभी तक कहीं पर भी डिस्कवर नहीं किया गया है, एक्सकेवेट नहीं किया गया है। तो पहली बार आर्कियोलॉजिस्ट को इतनी सारी चीज़ें एक ही जगह पर मिली है। और वैसे थर्मोपोलियम इस Pompeii शहर में भी बहुत सारे हैं, लेकिन इतनी अच्छी कंडीशन में अभी तक कोई भी नहीं मिला है। इस जगह पर खुदाई का काम 2019 में शुरू हो गया था, लेकिन काम 2020 में जाकर पूरा हुआ है। फिर इसी साइट के पास में ह्यूमन रिमेन्स भी मिले हैं। अब ह्यूमन रिमेन्स वैसे Pompeii में बहुत जगह मिले हैं, तो ऐसी कोई यूनिक बात नहीं है। ह्यूमन रिमेन्स की सिग्निफिकेंस क्या है, तो जैसा मैंने आपको बताया माउंट वेसुवियस एक्सप्लोड हुआ, तुरंत इसकी जो ऐश आई यहाँ पर, उससे लोग जो कर रहे थे उसी स्थिति में वो मर गए। और इस तरह के कई स्केलेटन्स कंकाल वहाँ पर हमें मिले हैं। कुछ जगहों पर तो ऐसा है कि लोग अपने घर का सामान उठाकर भागने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो सामान के समेत अपने घर के दरवाजों में मृत पाए गए। तो इस तरह के स्केलेटन वहाँ पर बहुत सारे मिले हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है Pompeii के साथ कंजर्वेशन की, क्योंकि यहाँ पर सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी से ही ये एक्सकेवेशन शुरू हो गया था थोड़ा बहुत, तो लोग आकर यहाँ पर सामान को लूट पाट के ले जाते थे और इस तरह के अगर कोई फ्रेस्को दिखे तो वो उस पूरी दीवार के सेगमेंट को ही उठा कर ले जाते थे, अपने घर में सजा के रखने लग गए थे। तो इस तरह की चोरियां वहाँ पर बहुत सालों तक हुई थी और आज भी हो रही है। तो आज भी जो मेन सिटी का जो प्रोटेक्टेड एरिया है, जो वॉल्ड सिटी है वहाँ का, उसको तो प्रोटेक्ट कर लेते हैं, लेकिन जैसे कुछ अगर एक दो किलोमीटर दूरी पर कोई छोटा सा कोई घर बना हुआ है, कोई विला है, तो उसको प्रोटेक्ट करना आज भी काफ़ी मुश्किल है। आज भी वहाँ पर सामान की चोरी हो जाती है। इटली की सरकार कोशिश कर रही है कि इस साइट को और ज़्यादा डेवलप किया जाए, क्योंकि एस्टिमेट है कि 2030 तक वहाँ पर 4 मिलियन यानी 40 लाख टूरिस्ट हर साल आएंगे। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you very much for watching this. Have a great day.